नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam class. देखिए आज है 16 अगस्त और आज आपका KHAND SHIKSHA ADHIKARI मतलब कि बीईओ का पेपर संपन्न हो गया। तो सबसे सही और सबसे सटीक ANSWER KEY आपके सामने लेकर आए, आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने का प्रयास कीजिएगा। ये हमारा सी सेट है। आज का देखिए हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया था, फारेनहाइट पैमाने पर आपको टेम्परेचर दे रखा था 200 डिग्री फारेनहाइट, तो इसी मान पर आपको सेल्सियस पैमाने पर टेम्परेचर बताना था। तो कैसे आपको करना था, आपको सिंपल सा फार्मूला लगाना था, एफ माइनस बत्तीस अपान नाइन बराबर सी अपान फाइव। जहां पर भी एफ लिखा गया है वहां पर आपको 200 डिग्री रख देना था। एफ की जगह पर अगर आप 200 रखते हैं तो सी की वैल्यू निकल कर चली आती है। तो सी की वैल्यू कितने निकलती है, 93.333। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ए वाला आंसर। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, सूची वन को सूची टू के साथ में आपको मिलान करना था। अगर आपको दो ही सूचियां आती हैं फिर भी आप इसका सही उत्तर निकाल कर आ सकते थे। देखिए सबसे सिंपल आर्टिकल जो आप बार बार पढ़ते हैं, उपाधियों का अंत, वो किस आर्टिकल में दिया गया है, आर्टिकल 18 में। तो ए को आपको तीसरे से मिलाना था और डी वाला शिक्षा का अधिकार जो है वो आर्टिकल 21 के काम में रखा गया है, तो डी को दूसरे से मिला दीजिए और ए को तीसरे से मिला दीजिए, तो डी वाला उत्तर सही उत्तर निकल के चला आएगा। तो सिंपल तरीके से आप दो ही आर्टिकल से सही उत्तर निकाल सकते थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हो, आपको नई नई वीडियो नहीं मिल पाती हो, तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन दिख रही है, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके सामने मिले। तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के 74वें संशोधन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? इन चारों कथनों में से आपको बताना है इसमें से आपको कौन कौन से कथन सही लग रहे हैं। देखिए 74वां संविधान संशोधन हुआ था नगर पंचायत को लेकर के, उसमें एक नई अनुसूची जोड़ी गई थी, अनुसूची नंबर 12। तो पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, यह संविधान की एक नई अनुसूची जोड़ने का उपबंध करता है। दूसरे में लिखा गया है यह नगर पालिकाओं के कार्य प्रणाली को पुनः संरचना प्रदान करता है, यह भी सही है, यह नगर पंचायत संबंधित था। तीसरे नंबर क्वेश्चन है, नगर पालिका में महिलाओं के लिए आरक्षण है, ये भी सही है। तो 1 2 3 सही है, तो पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किसे शिशुओं और अवयस्कों के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक योजनाओं के लिए विधि निर्माण की शक्तियां प्रदत्त हैं? कौन-कौन बना सकता है कानून शिशुओं और अवयस्कों के लिए? तो सही ऑप्शन होगा केंद्र और राज्य दोनों ही शिशुओं और अवयस्कों के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक योजनाओं पर कानून को बना सकते हैं। सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, यदि सभी समाज सुधारक मानवतावादी हैं, सत्य हैं, तो निम्नलिखित में से तर्क वाक्यों में से एक सत्य आपको बताना है। जैसे ये पॉजिटिव वे में लिखा गया है वैसे आपको इसका पॉजिटिव वे में दूसरा अर्थ बताना है, तर्क संगत वाक्य बताना है।
तो सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन, कुछ मानवतावादी समाज सुधारक हैं। ऐसे आप इसको सही करेंगे तो ये भी पॉजिटिव वे में आपका आएगा। तो सही ऑप्शन कौन जो कौन सा हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए सूची वन को सूची टू के साथ में आपको मिलान करना था। अगर आपको इसमें से कोई भी एक आर्टिकल आता रहा होगा तो आप इसको सही करके आए होंगे। सबसे सिंपल आर्टिकल आप पढ़ते हैं आर्टिकल नंबर पचास। आर्टिकल पचास में क्या कहा गया है? यह आपका नीति निर्देशक सिद्धांतों में आता है, जिसमें न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग किया गया है। तो डी को अगर आप तीसरे से मिला देते हैं तो आप इसके सभी उत्तर को सही कर सकते थे। तो डी को आपने तीसरे से मिलाया तो कौन सा उत्तर सही हो गया? बी वाला ऑप्शन। बाकी को आप लोग मिला करके देख लीजिएगा। एक को मैंने आपको सिंपल वे से मिला दिया है, जो आपको सबसे सिंपल आर्टिकल लगता है उसी से आप इसको सही करके आ सकते थे। तो बी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन था, ये रीजनिंग का क्वेश्चन था। इसमें आपको प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर बताना था कि क्या भरा जाएगा। कैसे आपको करना था इसे, थोड़ा से दिमाग लगाइए। देखिए अगर आप इसको ऐसे करते हैं, चार तिहाई बारह, पहला पद को लेकर के तीन गुना करके दो घटा दीजिए, पहले पद को तीन गुना करके दो घटा दीजिए, तो चार तिहाई बारह में से दो गए दस आ गया। आप दस तिहाई तीस में से दो घटा दीजिए, दस तिहाई तीस में से दो घटाएंगे तो अट्ठाईस, सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। आगे भी आप लोग मिला लीजिए, जैसे कि अब आ गया अट्ठाईस, अट्ठाईस को तीन गुना करके दो माइनस कर देंगे तो बयासी आ जाएगा। वैसे बयासी को तीन गुना करके दो माइनस करेंगे तो दो सौ चौवालीस आ जाएगा। तो सही उत्तर हो जाएगा सी वाला ऑप्शन। आठवां नंबर क्वेश्चन है, ए बी का भाई है और बी सी का भाई है, सी डी का पति है और ई ए का पिता है, तो डी का ई से क्या संबंध होगा? बताइए क्या उत्तर सही होगा। देखिए आपसे क्या कह रहा है, ए जो है वो बी का भाई है, बिल्कुल सही है, बी सी का भाई है और सी जो है वो डी का पति है, सी डी का पति होगा तो डी पत्नी होगी, और ई जो है वो ए का पिता है, तो ई ए का पिता हो गया तो ए बी सी तीनों का पिता होगा, और डी क्या लगेगी, इसकी बहू लगेगी ना, तो सही ऑप्शन हो जाएगा बी वाला ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखिए क्या है, यदि किसी कोड में दिसंबर को इतना लिखा जाता है तो उसी माह में इसको क्या लिखा जाएगा, बताइए। देखिए दिसंबर को कैसे लिखा गया है, डी ई को पीछे कर दिया गया है और ई आर से स्टार्टिंग की गई है, ई आर से स्टार्टिंग, फिर एम बी लिखा गया है, फिर सी ई लिखा गया है, फिर डी ई लिखा गया। तो आपको भी वैसे करना है, स्टार्टिंग कहाँ से होगी, एन ओ से होगी, एन ओ से स्टार्टिंग होगी, फिर वी ई लिखना है तो ये जाकर के नवंबर बनेगा। डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक्स का मान आपको निकालना है।
कैसे करेंगे आप इसे, थोड़ा सोचिए आप लोग, एक्स का मान कैसे निकालेंगे। कम समय है लेकिन फिर भी आप लोग इसे करके तो आए होंगे, कैसे आपने किया होगा। इसको सिंपल से आपको जोड़ना था। देखिए एक और एक दो को जोड़ देंगे तो दो बन जाएगा, और एक और दो को जोड़िए, अगले दो पदों को जोड़िए तो तीन बन जाएगा, और दो तीन को जोड़ेंगे तो पाँच बन जाएगा, और तीन और पाँच को जोड़ेंगे तो आठ बन जाएगा, तो आठ और पाँच को जोड़ेंगे तो नेक्स्ट पद आपको मिलेगा तेरह। सही उत्तर हो जाएगा बी वाला ऑप्शन। देखिए रायसीना डायलॉग जो 14 से 16 जनवरी 2020 को संपन्न हुआ था, उसकी मुख्य थीम आपसे पूछी थी। तो रायसीना डायलॉग कहाँ पर हुआ था? इसका पांचवां संस्करण था, पांचवां, और ये न्यू दिल्ली में हुआ था। सौ देशों के लगभग 700 से अधिक विशेषज्ञ बुलाए गए थे। तो इसकी थीम या फिर मुख्य विषय क्या था? सही ऑप्शन होगा सी वाला option, navigating the alpha century, इसकी मुख्य विषय था। सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है, सी वाला ऑप्शन, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन है, विश्व रैपिड शतरंज प्रतियोगिता जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन सी है? देखिए रैपिड जो शतरंज प्रतियोगिता होती है इसे तय समय सीमा के अंदर जीतना होता है। जो किसने जीता था? कोनोरे हम्पी ने जीता था। सही ऑप्शन होगा ए वाला। वहीं पर पुरुषों की बात करेंगे तो नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन ने जीता है। पुरुषों में मैग्नस कार्लसन ने और महिलाओं में कोनोरो हम्पी ने जीता है। मैंने आपको करंट अफेयर वाली सीरीज कराई थी, वहां पर ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको कराए हुए हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन है, देखिए नीति आयोग द्वारा हाल ही में सतत विकास लक्ष्य इंडिया सूचकांक 2019 में कौन सा राज्य प्रथम स्थान प्राप्त किया है? बताइए कौन सा स्थान सबसे पहला स्थान प्राप्त किया है? तो सही ऑप्शन होगा सत्तर अंकों के साथ में केरल ने पहला स्थान प्राप्त किया है और चंडीगढ़ ने पहला स्थान प्राप्त किया साथ साथ में। चंडीगढ़ क्या है? एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो चंडीगढ़ और केरल ने सत्तर सत्तर अंक हासिल किए हैं और दूसरे स्थान पर आए हिमाचल प्रदेश। ठीक है, ये जो सूचकांक है वो सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरण के क्षेत्र में जो सबसे उच्च स्थान प्राप्त करता है उसी को दिया जाता है। तो केरल पहले नंबर पर है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, किस देश में जनवरी 2020 में नौसेना ने ऑपरेशन वनीला प्रारंभ किया? ऑपरेशन वनीला ये चलाया गया था मेडागास्कर में। मेडागास्कर हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है और ये अफ्रीका के पूर्वी हिस्से में पड़ता है। वहां पर यह ऑपरेशन वनीला चलाया गया था। अपने नौसेना के एरावत नामक नौसेना से मानवीय सहायता और प्राकृतिक आपदा का मिशन चलाया गया था मेडागास्कर में। एक देखिए वहां पर चक्रवात आया था जिसका नाम था डायने। डायने चक्रवात से काफी तबाही मचाई थी मेडागास्कर में। तो भारत ने ऑपरेशन वनीला चलाया था। बच्चा नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से किस देश ने दिसंबर 2019 में जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता जापान से प्राप्त की है? तो किसने जापान से प्राप्त की है? देखिए 2019 वाला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जापान में हुआ था, लेकिन अब 2020 वाली अध्यक्षता किसने प्राप्त की है? तो ये सऊदी अरब ने प्राप्त की है। सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। सोलह नंबर क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर आपको सूची वन को सूची टू के साथ में मिलान करना है। अगर आपको एक भी आती होगी ना इसमें से तो आप सही कर सकते हैं। मैंने कई बार आपको इसमें बताया है कि कुडनकुलम जो तमिलनाडु में है वो कैसा है, कौन सा स्थान है, कौन सा ऊर्जा संयंत्र वहाँ पर लगाया गया है। तो वहाँ पर परमाणु ऊर्जा संयंत्र लगाया गया है। तो सी को अगर आपको पहले से सही कर देते हैं तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाता। देख सकते हैं एक भी अगर आपको आता होगा ना तो आप इसे सही करके आएंगे। और चमेरा कहाँ पर है? चमेरा आपका हिमाचल प्रदेश में रावी नदी पर है। तो जलीय ऊर्जा संयंत्र है, तो ए को मिला दीजिए तीसरे से और सी को मिला दीजिए पहले से, बाकी आप लोग मिला लीजिएगा। डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ए और आर ये दो आपको कथन और कारण दिए गए हैं, इसमें से आपको पहचाना है कौन सा कथन सही है फिर कारण सही है। देखिए भारतीय भूगर्भ सर्वेक्षण के अनुसार भारत में सभी उच्च कोट के कोयले भंडार जो हैं वो दो सौ तिरानवे पॉइंट फाइव करोड़ टन, ये आंकड़ा गलत है, लगभग 313 इतना है आंकड़ा, याद रखेगा। तो ए गलत है और आर सही है, ए गलत है आर सही है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। और यहाँ पर लिखा गया था दूसरे वाले में उड़ीसा और झारखंड में 50% से अधिक जो है वो कोयला भंडार है, जो कि बिल्कुल सही है, इसलिए आर वाला सही है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा जनसंख्या के दृष्टि से द्वितीय एवं क्षेत्रफल के दृष्टि से तृतीय स्थान पर 2011 के जनगणना के अनुसार है? देखिए जनसंख्या के दृष्टि से प्रथम स्थान पर यूपी है और द्वितीय स्थान पर कौन आता है? तो महाराष्ट्र आता है, महाराष्ट्र। तो द्वितीय स्थान पर महाराष्ट्र हो गया, इस हिसाब से सही उत्तर आपका डी वाला हो जाएगा। क्षेत्रफल के दृष्टि से बात करते हैं तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला स्थान आता है राजस्थान का, राजस्थान का पहला स्थान, एमपी का दूसरा स्थान और महाराष्ट्र का तीसरा स्थान। तो महाराष्ट्र का तीसरा स्थान हो गया, इस हिसाब से डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। और चौथे स्थान पर यूपी आता है, तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, देखिए सूची वन को फिर से सूची टू के साथ ही मिलान करना है। ये चार आपको जनजातियां दी गई हैं, जरवा, कुकी, थारू और गोंड, जिसमें से आपको थारू और गोंड सबसे अधिक आप लोग सुनते होंगे। तो थारू कहाँ पर पाई जाती है? ये आपकी नेपाल और उत्तर प्रदेश में कह सकते हैं आप लोग। तो सही ऑप्शन होगा सी का पहला वाला, ठीक है। लेकिन सी के पहले वाले हम दो ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो गोंड को भी आप लोग मिला लीजिए। गोंद ही आपकी विंध्याचल और सतपुड़ा के आसपास पाई जाती है, तो एमपी सही होगा। गोंड का हो जाएगा दूसरा वाला। तो डी को दूसरे से मिला दीजिए और सी को पहले से, तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको एक या दो आती होंगी ना तो आप सही उत्तर करके आएंगे, तो सही उत्तर होगा इसका दूसरा वाला ऑप्शन। बाकी को आप लोग मिला लीजिएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सूची वन को सूची टू के साथ में मिलान करना है। मैंने आपसे बताया ना कि आपको सारी सूचियां ना भी आती होंगी, अगर आपको एक दो भी आती है ना तो आप सही उत्तर निकाल के आ सकते हैं एग्जाम में। जैसे आप मानस को सबसे ज़्यादा पढ़ते होंगे, मानस जो अभ्यारण्य है वह कहाँ पर है? तो आपका असम में पड़ता है, तो बी का पहला वाला ऑप्शन सही होगा। और सिमलीपाल उड़ीसा में है, तो सी का चौथा वाला, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। बी को आपको मिला देना है पहले वाले से और सी को आपको मिला देना है चौथे वाले से, तो आप सी वाले ऑप्शन को बिल्कुल सही उत्तर करके आ सकते थे। बाकी दोनों को आप लोग मिला लीजिएगा। मैंने सिंपल तरीके से आपको समझाने का प्रयास किया कैसे आपको एग्जाम में हल करना है, वैसे आपको ट्राई करके आप आ सकते थे और सही उत्तर निकाल के आ सकते थे। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में नगरीकरण के संबंध में कौन सा कथन सही है? बताइए। 2011 की जनगणना के अनुसार देश की कुल नगरीय जनसंख्या का 60 परसेंट से अधिक प्रथम श्रेणी के नगरों में निवास करती है। दूसरे में दिया गया आपको 2011 में देश की 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले तिरपन नगर संकुल थे। ये दोनों ही कथन आपके सही हैं। सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। 22 नंबर क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में किस किस में प्रति सौ बालिकाओं में, मतलब कि जीरो से छह वर्ष वाली संख्या पर बालकों की संख्या अधिक है, मतलब कि बालिकाओं की संख्या कम है। सबसे कम शिशु लिंगानुपात आपसे पूछा है, तो सबसे कम शिशु लिंगानुपात 2011 में किसका था? तो हरियाणा में था। सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। देखिए बालकों की संख्या अधिक है ना, तो बालिकाओं की कम होगी, तो कम होगी मतलब कि शिशु लिंगानुपात जहां पर कम है वही आपसे पूछने का प्रयास किया था, तो सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, शरीर की सतह से स्वेदन मतलब कि पसीना बहना जल की हानि निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? केवल वातावरण के ताप पर, केवल वातावरण की नमी पर। तो ये दोनों पर निर्भर करती है, टेम्परेचर पर भी और नमी पर भी। ए और सी दोनों सही है, मतलब ए और बी दोनों सही है, तो सी वाला ऑप्शन सही उत्तर होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सा तत्व पौधों में सूक्ष्म पोषक पदार्थ नहीं है? देखिए तीन प्रकार से पदार्थ आपके पौधों में पाए जाते हैं, एक मुख्य पोषक पदार्थ, एक गौण पोषक पदार्थ, एक सूक्ष्म पोषक पदार्थ। देखिए मुख्य रूप से पौधे को क्या चाहिए होता है? नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश चाहिए होती है। और वहीं पर बात करेंगे गौण की, जो कम नहीं थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होता है, जैसे कैल्शियम ज़्यादा चाहिए होता है, मैग्नीशियम ज़्यादा चाहिए होता है और सल्फर ये ज़्यादा चाहिए होता है। तो मैग्नीशियम जो होगा ये सूक्ष्म पोषक पदार्थ नहीं है, जबकि सूक्ष्म की बात करेंगे जो सबसे कम मात्रा में चाहिए होता है वो लोहा, जिंक, कॉपर, मैग्नीज ये कम मात्रा में चाहिए होता है, लेकिन मैग्नीज थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में चाहिए होता है, इसलिए गौण पोषक पदार्थ में आता है, सूक्ष्म में नहीं आता है। डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। 25 नंबर क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन के संबंध में निम्नलिखित से कौन सा कथन सही नहीं है? तो आपको नहीं का पता लगाना है। सही ऑप्शन होगा इसका, ये लाल रंग का होता है, बिल्कुल सही है। ये फेफड़ों से कोशिकाओं तक ऑक्सीजन का वहन करता है, ये भी सही है। ये कुछ अम्लीय नहीं होता, ये कुछ क्षारीय होता है। इसका जो पीएच होता है 7.1 से लेकर के 7.4 तक होता है। ये कुछ जो अम्लीय होता है ना, ये कुछ क्षारीय लिखता तो इसके सही ऑप्शन सही हो जाते हैं। और डी वाला ऊतकों से फेफड़ों तक ये कार्बन डाइऑक्साइड पहुंचाता है, ये उल्टा भी कार्य करता है, तो सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। देखिए रक्त में H B A one C का मापन निम्नलिखित में से किसके प्रबंधन में लाभदायक है? बताइए। ये टेस्ट होता है ना H B A one C, ये टेस्ट किसके लिए किया जाता है? ये टेस्ट किया जाता है मधुमेह की जांच के लिए, तो सही ऑप्शन हो जाएगा सी वाला ऑप्शन। शुगर की जांच के लिए, शुगर की मात्रा का पता लगाने के लिए इसको किया जाता है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा सी वाला ऑप्शन। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस कर्तव्य को मौलिक कर्तव्यों के रूप में निर्धारित किया गया है? इन चार ऑप्शन में बताइए कौन कौन से आपके मौलिक कर्तव्य हैं। ग्यारह आपके मौलिक कर्तव्य हैं। देश की रक्षा करना है, आयकर अदा करना ये नहीं है, दूसरा वाला नहीं है, बाकी तीसरा और चौथा ये दोनों भी आपके हैं। तो एक तीन चार जहां पर भी लिखा होगा वही आपका सही उत्तर होगा, डी वाला ऑप्शन सही उत्तर होगा। हमारी सामाजिक संस्कृति और गौरवशाली परंपरा का परिरक्षण करना है और सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना भी है, तो ये दोनों आपके हैं, एक तीन चार सही ऑप्शन होगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, कथन और कारण से क्वेश्चन आया था, भारत में मंत्रिपरिषद संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी है। ये बिल्कुल गलत बात है। लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है मंत्रिपरिषद, राज्यसभा के प्रति नहीं होती है, तो पहला वाला गलत हो गया। लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार के मंत्री बनने की पात्रता रखते हैं, ये सही है। तो ए गलत है लेकिन आर सही है। कौन सा सही होगा इसमें से? डी वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए लोकसभा से अगर आप जीत कर आए या फिर राज्यसभा से आप मंत्री बन सकते हैं। जैसे लोकसभा से जो लोग हार जाते हैं तो अगर मंत्री बनाना है तो उन्हें राज्यसभा से जाकर के मंत्री बना देते हैं। तो आर सही है लेकिन ए गलत है, क्योंकि ए में लिखा गया है कि दोनों के प्रति उत्तरदायी है, जबकि सिर्फ लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, पंचायती राज पर गठित जो समितियां आपकी बनाई गई थी उनको आपको कालक्रम के अनुसार में रखना है। जैसे जो सन था उनका कौन पहले थी कौन बाद में थी, ऐसे आपको रखना है। तो बलवंत राय मेहता समिति सबसे पहले बनी थी उन्नीस सौ सत्तावन में।
तो तीसरे वाले को आपको सबसे पहले रखना पड़ेगा। अशोक मेहता समिति कब बनी थी? 1977 बनी थी। तो इसके बाद अशोक मेहता को रखना पड़ेगा, तीन के बाद चार आएगा। इसके बाद आपकी राव समिति बनी थी। कब बनी थी राव समिति? उन्नीस सौ छियासी बनी थी। तो इसके बाद पहले नंबर को रखना पड़ेगा, तीन चार एक। तो मिल रहा है आपको सी वाले ऑप्शन में, इसलिए सही ऑप्शन हो जाएगा आपका सी वाला ऑप्शन। तीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र और राज्यों के मध्य में वित्तीय विवरण को प्रस्तुत करता है? सही ऑप्शन होगा भाग नंबर बारह। भाग नंबर बारह में आर्टिकल दो लेकर दो सौ तिरानवे तक केंद्र और राज्यों के मध्य में वित्तीय विवरण का संबंध है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, ए एक बढ़ई है जो छह घंटों में कुर्सी बनाता है, बी एक बढ़ई जो सात घंटों में कुर्सी बनाता है, सी एक बढ़ई जो आठ घंटों में कुर्सी बनाता है। यदि प्रत्येक बढ़ई आठ घंटे प्रतिदिन काम करते हैं तो इक्कीस दिनों में कितनी कुर्सी बनेगी? कैसे आप इसे हल करेंगे? देखिए इक्कीस दिनों तक आठ घंटे प्रतिदिन कार्य होता है तो इक्कीस गुणे आठ घंटे कार्य होगा। और ए जो है वो छः घंटों में एक कुर्सी को बना रहा है तो छः से भाग कर दीजिए तो ए कितनी कुर्सी को बनाएगा? अट्ठाईस कुर्सी को बनाएगा। अगर छः की जगह पर आप सात के भाग कर देंगे तो बी निकल कर चलाएगा। बी कितनी कुर्सी बनाएगा? चौबीस कुर्सी को बनाएगा। अगर सात की जगह पर आठ से भाग कर देंगे तो सी के निकल के चलाएगा, सी इक्कीस कुर्सी बनाएगा। तो अट्ठाईस, चौबीस और इक्कीस को अगर आप जोड़ लेंगे तो टोटल तिहत्तर कुर्सी बनेगी इक्कीस गुणते आठ घंटे में। ठीक है, सही ऑप्शन हो जाएगा सी वाला ऑप्शन। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, B C D F G H I K और एल एम एन पी के बाद में आपको बताना है यहाँ पर आप क्या बनेंगे, बताइए कैसे आप इसे लगाएंगे। देखिए बी सी डी के बाद में क्या कर रहा है, एक स्थान छोड़ दे रहा है। बी सी डी के बाद में ई छोड़ दिया, एफ को भर लिया। इसी प्रकार से जी एच आई के बाद में जे को छोड़ दिया, के को भर लिया। तो आप क्या करिए, एल एम एन के बाद में ओ को छोड़ दिया, पी को भर लिया है। तो आप देखिए पी के बाद में क्या आता है, Q R S, Q R S ले लीजिए आप, तीन स्थान पहले ले लीजिए और टी को छोड़ करके यू को भर लीजिए। तो क्यू आर एस यू जहां पर भी लिखा होगा वो सही ऑप्शन होगा। तो सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये सी वाला ऑप्शन। ठीक है, क्यू आर एस यू ये सही ऑप्शन है इसका। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, यदि 1980 में भारत का गणतंत्र दिवस शनिवार को पड़ता है तो एक्स का जन्म 3 मार्च 1980 को होता है और वाई जो है एक्स से चार दिन बड़ा है, तो वाई का जन्म दिन आपको बताना है किस दिन पड़ेगा। देखिए 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस होता है 1980 के दिन और उस दिन पड़ा है शनिवार, ठीक है, उस दिन पड़ा शनिवार। अब शनिवार से देखिए 26 जनवरी से 3 मार्च जो है वो कितने दिन बाद पड़ रहा है, तो 26 जनवरी के बाद में अगर आप जोड़ेंगे 27, 28, 29, 30, 31, 5 दिन आपको जनवरी मिले। इसके बाद में 29 दिन की फरवरी होगी, क्योंकि लीप ईयर है, 29 दिन की फरवरी होगी और 3 दिन मार्च के, तो 29, 5 और 3 अगर आप जोड़ेंगे तो आपको 37 मिलेगा। 37 को अगर आप 7 से भाग करेंगे तो सात पना पैंतीस, दो दिन एक्स्ट्रा मिल रहा है ना, तो शनिवार से 2 दिन एक्स्ट्रा बढ़ा दीजिए, शनिवार के बाद इतवार और सोमवार। इस हिसाब से 3 मार्च 1980 को कौन सा दिन होगा, सोमवार होगा। लेकिन क्या कह रहा है, वाई जो है वो 4 दिन बड़ा है, मतलब 4 दिन पहले पैदा हुआ रहा होगा, तो वाई जो है वो बृहस्पतिवार को पैदा होगा। बृहस्पतिवार के बाद शुक्रवार, शनि, इतवार, सोमवार, तो सोमवार को ये पैदा होगा एक्स, और वाई जो होगा वो 4 दिन पहले मतलब बृहस्पतिवार को पैदा होगा। सही ऑप्शन होगा बी वाला ऑप्शन। 34 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर बताना है कौन सी संख्या भरी जाएगी। ये प्रश्नवाचक चिन्ह है। देखिए प्रश्न तो आपने देखे होंगे, मैं इसलिए जल्दी आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। देखिए यहाँ पर इक्यावन लिखा गया है, इसे पाँच गुणते एक कर लीजिए तो ये पाँच आ जाएगा, और ये इकसठ लिखा गया, इसे छः गुणते एक लिख लीजिए, छः आ जाएगा। तो पाँच और छः को जोड़ देंगे अगर आप तो ग्यारह बन जाएगा। इनकी देखिए संख्याओं को मल्टीपल करके दोनों को किनारे वाले को जोड़ दीजिएगा, ग्यारह आ जाएगा। उसी प्रकार से छः, छः और चार को क्या करिए मल्टीपल कर लीजिए, छः चौको चौबीस, और तीन दो को मल्टीपल कर लीजिए, तीन दूनी छः, चौबीस छः तीस आ गया बीच वाला, बिल्कुल सही है दोनों तो। इसके बाद तीन पचे पंद्रह कर लीजिए और चार तीन बारह, बारह पंद्रह सत्ताईस, सही ऑप्शन हो जाएगा बी वाला। ठीक है, इसी प्रकार आपको करना था। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पांच वर्ष पूर्व ए और बी की आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच था, यदि ए की आयु का वर्तमान, वर्तमान आयु उनतीस वर्ष है तो बी की आयु आपको निकालनी है। कैसे आपको करना था, पाँच वर्ष पूर्व आपको दे रखा ना चार रेशियो पाँच, तो इस समय कितना होगा, चार एक्स आपको ए दे रखा ना, चार एक्स प्लस पाँच बराबर होगा उनतीस वर्ष के, तो चार एक्स बराबर होगा चौबीस के, एक्स बराबर आ जाएगा छब्बीस के, छः के, चार छः चौबीस, एक्स बराबर छः के आ गया। तो अगर एक्स बराबर छः के आ गया तो ये पाँच वर्ष पहले छः चौको चौबीस करा होगा और ये पाँच वर्ष पहले छः पंचे तीस करा होगा। तो अब पाँच वर्ष बाद बी कितने का हो जाएगा, तीस का तो पाँच वर्ष पहले था ना, तो पाँच वर्ष बाद पैंतीस का हो जाएगा, तो बी हो जाएगा पैंतीस वर्ष का। सही ऑप्शन होगा डी वाला ऑप्शन। छत्तीस, छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, ये देखिए एक्स आपको इतना दे रखा है और आपको इसका मान निकालना है। कैसे आप इसे निकालेंगे, काफ़ी लंबा मेथड है, इसका सही उत्तर निकल कर आएगा ए वाला। कभी विस्तार से आपको बताएंगे इसे, ए वाला उत्तर सही उत्तर है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, यदि वृत्त की दो जीवाएं आपको दे रखी हैं ए बी और सी डी, वृत्त के बाह्य बिंदु पी पर काटती हैं और पी ए सी आपको पचास दे रखा है, पी डी बी कितना होगा।
आज जब वृत्त वहां पर पढ़ेंगे, आपको दे जो विवाह दे रखी है इस प्रकार से इस प्रकार काटेंगे तो कोण आपको 50 दे रखा है, अगर ये 50 है तो ये भी 50 होगा। सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। अड़तीस नंबर क्वेश्चन, ये दो संख्याओं का मासापा और लासापा इक्कीस और चौरासी है और संख्याओं का अनुपात जो है वो एक अनुपात चार है, तो इन दोनों संख्याओं में से बड़ी संख्या आपको बतानी है। कैसे आप निकालेंगे? देखिए मासा गुणते लासा बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या होती है, तो इक्कीस गुणे चौरासी कर लीजिए, मासा गुणते लासा बराबर पहली संख्या हमने एक एक्स मान ली और दूसरी संख्या चार एक्स मान ली है, तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये एक्स एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर हो जाएगा और चार आप इससे डिवाइड कर दीजिए, चार दूनी आठ इक्कीस इक्कीस, तो एक्स बराबर आ जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर आ जाएगा इक्कीस गुणे इक्कीस, तो एक्स बराबर आ जाएगा इक्कीस, ठीक है। तो पहली संख्या हो जाएगी इक्कीस गुणते एक इक्कीस और दूसरी संख्या हो जाएगी इक्कीस गुणते चार, इक्कीस चौक चौरासी, तो आपसे बड़ी संख्या पूछी तो चौरासी बड़ी संख्या होगी, सही ऑप्शन होगा बी वाला ऑप्शन। इस प्रकार से आप आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, देश के बड़े राज्यों के समूह में भारत के किस राज्य ने वर्ष 2019 में सुशासन सूचकांक में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? देखिए अगर सुशासन सूचकांक की बात करेंगे तो तमिलनाडु का पहला स्थान है, ए बी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। बहुत से लोग केरल को सही करके आए होंगे, लेकिन सही ऑप्शन है तमिलनाडु। चालीस नंबर क्वेश्चन है, अप्रत्यक्ष करों को प्रतिगामी कर व्यवस्था क्यों कहा जाता है? तो इसका सही ऑप्शन होगा बी वाला ऑप्शन। ये सभी आय समूहों पर समान दरों पर लगाए जाते हैं, इसलिए इसे प्रतिगामी कर कहे जाते हैं। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था का लक्ष्य कब तक बनाने का काम किया जा रहा है? तो 2024 तक का लक्ष्य रखा गया है, लेकिन देखते हैं बन पाती कि नहीं बन पाती। इस समय अर्थव्यवस्था तो काफ़ी डाउन हो गई है, लेकिन पाँच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था 2024 तक बनाने का लक्ष्य है। 2019 का जो आया था ना आपका आर्थिक सर्वेक्षण, उसमें कहा गया था कि पाँच साल में हम पाँच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था करेंगे, जो बजट आपका आया था 2019 वाला। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, इसमें से आपको बताना है कौन सा कथन सही नहीं है पंद्रहवें वित्त आयोग के संबंध में। इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा? पहला वाला ऑप्शन इसका गलत आंसर है। यहाँ पर इसका गठन जो है ना वो 27 नवंबर को नहीं किया गया था, इसका गठन किया गया था 22 नवंबर 2017 को इसको गठन किया गया था। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका पहला वाला ऑप्शन, ठीक है। 22 नवंबर को इसका गठन किया गया था और 27 नवंबर 2017 को इसके अध्यक्ष बनाए गए थे एन के सिंह, इसलिए पहला गलत हो जाएगा, बी वाला सही है, सी वाला सही है और डी वाला भी सही है, ठीक है। ये तीनों सही है, ए वाला गलत ऑप्शन है, इसलिए ए वाला सही ऑप्शन होगा। वैसे देखिए अभी जो है वो दो आपके केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए हैं, इसके बाद से अनुशंसाएं जो हैं 2021 से लेकर के 2026 तक हो गई हैं, लेकिन ये बाद में हुआ, पेपर आपका पहले बन गया होगा, इस हिसाब से पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, देखिए पल्लव राजवंश के कुछ शासक आपको दिए गए हैं, इनको आपको क्रम से लगाने हैं।
तो सबसे पहले देखिए महेंद्र वर्मन प्रथम आया था, तो चौथे को आप सबसे पहले लगाएंगे। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसके बाद में कौन आया था, इसके बाद में देखिए अगर आप देखेंगे सबसे लास्ट शासक को देख लीजिए, लास्ट शासक में नंदीवर्धन आया था, तो चार से स्टार्टिंग होगा, तीन से अंत होगा, तो ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। दूसरे नंबर पे आया था आपका नरसिंह वर्मन प्रथम, और इसके बाद आया था आपका परमेश्वर वर्मन प्रथम, और लास्ट में आया था नंदीवर्मन। तो आप चार दो एक तीन का जो है यही सबसे सही क्रम है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर रानियों की चर्चा की गई है, आपको बताना है कौन किसकी रानी थी। कोई भी एक रानी अगर आपको याद हो गई तो आप इसमें सही कर सकते हैं। चौवालीस नंबर का सही उत्तर होगा पहला वाला उत्तर। देखिए यहाँ पर चंद्रगुप्त की रानी का नाम था कुमारा देवी, कुमार देवी या फिर कुमारा देवी, तो ए को आपको तीसरे से मिलाना है, ए को आपको तीसरे से मिलाना है। और बी की रानी का नाम था, समुद्रगुप्त की रानी का नाम था दत्ता देवी। तो ये दोनों ही सही हैं, ये दोनों ही आपको किताबों में देखने को मिलते होंगे। चंद्रगुप्त की रानी का नाम था कुमारा देवी और समुद्रगुप्त की रानी का नाम था दत्ता देवी। तो ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, चवालीस का ए वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा है, यहाँ पर आपको सुमेलित नहीं है उसकी पहचान करनी है। कौन सा सुमेलित नहीं है इसमें से? अल हिलाल जो समाचार पत्र था अबुल कलाम आज़ाद का था, ये सही है। संवाद कौमुदी भी राजा राम मोहन राय की थी, सही है। न्यू इंडिया एनी बेसेंट की थी, ये भी सही है। तहजीब उल अल्लाह जो है ये अली जिन्ना का नहीं है, ये किसका है? ये है सर सैयद अहमद खां का था, ठीक है। तो सी वाला गलत है, बाकी तीनों सही हैं। ये सर सैयद अहमद खां का था, अली जिन्ना का नहीं था। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको बताना है कि सूची वन को सूची टू के साथ में मिलान करना है। कैसे आप मिलान करेंगे इसे? इसका सही उत्तर होगा ए वाला ऑप्शन। देखिए यहाँ पर लिखा गया है ताजुल माहिर जो है ये हजन हसन निज़ामी की है, और यहाँ पर देखिए फतवा ए जहांगीरी लिखी गई है ना, ये जियाउद्दीन बरनी की है। इसी से आप मिला सकते थे, ये फतवा ए जहांगीरी जो है ये बरनी द्वारा लिखी गई है। इस हिसाब से डी का पहला हो गया और ताजुल मासिर जो है वह हसन निजामी की है। तो ये सबसे सही उत्तर हो जाएगा ए वाला ऑप्शन। ये सारे आपके बिल्कुल सही उत्तर है, इसमें आपको किसी प्रकार की शंका नहीं होनी चाहिए। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सूची वन को सूची टू के साथ ही मिलान करना है। देखिए अकाल आयोग, सिंचाई आयोग, पुलिस आयोग और रेलवे आयोग, इनको आपको मिलान करना है। सही उत्तर होगा इसका पहला वाला। देखिए एंड्रू फ्रेजर जो थे वो पुलिस आयोग के अध्यक्ष थे, और एंटनी मैकडोनाल्ड जो थे ये किसके अध्यक्ष थे? अकाल आयोग के थे। इसलिए सही ऑप्शन हो जाएगा ए वाला ऑप्शन। अकाल आयोग और आपका पुलिस आयोग, ये दोनों आपके एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, इसलिए दोनों को मिला लीजिएगा, सही उत्तर आपको प्राप्त हो जाएगा। बिल्कुल सही उत्तर ए वाला है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर ए और आर है, कथन कारण है, इसमें आपको बताना है कौन सही है कौन गलत है।
आर्य समाज आंदोलन ने हिंदुओं में आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता प्रदान की, बिल्कुल सही है ये। और आर्य समाज ने श्वेत जाति की श्रेष्ठता और विश्वासों की जड़ों को कम किया, ये बिल्कुल सही है। दोनों ही इसके सही हैं, ए और आर दोनों सही हैं और सही व्याख्या कर रहे हैं। ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उनचास नंबर क्वेश्चन है, लाला लाजपत राय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? लेकिन दोनों में से पहला कथन सही है, दूसरा गलत है, इसलिए पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। पहले वो पक्ष में नहीं थे, बाद में पक्ष में हो गए थे, यही सही है। बाकी स्वराज पार्टी से लाला लाजपत राय का कोई लेना देना नहीं है, इसलिए ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। पचास नंबर क्वेश्चन है, विलय के सिद्धांत के तहत निम्नलिखित राज्यों में से विलय पर विचार करना है आपको और उनका क्रम आपको बताना है। तो राज्य हड़प नीति चलाई थी लॉर्ड डलहौजी ने, उसके तहत राज्यों को हड़पा जा रहा था। तो सबसे पहले सतारा को हड़पा गया, विलय किया गया 1848 में, तो पहले नंबर पर सतारा आ जाएगा। फिर बाघाट को किया गया था 1850 में, दूसरे नंबर पर बाघाट आ जाएगा। तीसरे नंबर पर उदयपुर को अठारह में उदयपुर को हड़पा गया, तो इसके बाद चौथा आ जाएगा आपका उदयपुर, और सबसे लास्ट में अठारह में झांसी को। तो सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन हो जाएगा। तो ये 50 प्रश्नों की उत्तर कुंजी हम आपको अभी दे रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट वाला पार्ट आएगा, उसमें आपको 120 तक पूरी की पूरी ANSWER KEY बिल्कुल सही दी जाएंगी, जैसे हमने आपको अभी देने का प्रयास किया है। ये 50 क्वेश्चन में आपको अगर डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। अगर आपको प्रश्न अच्छे लगे हो, आपको हमारे ANSWER KEY अच्छी लगी हो, तो आप लोग लाइक करते हुए जाइएगा, ठीक है। इसका अगला वाला पार्ट आपको जल्दी मिल जाएगा। तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब बटन दिख रही होगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आपको वीडियो सबसे पहले मिल सके। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। अगर किसी प्रश्न में आपको लगता हो इसका आंसर ये से ये हो सकता है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, हम नेक्स्ट वाला पार्ट जो आएगा उसमें सुधार करने का प्रयास करेंगे। लेकिन आपको सबसे सही उत्तर दिए गए हैं, इस बात पर आपको कोई भी शंका नहीं होनी चाहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।